ऑब्जेक्टिव प्रश्न को पढ़ेंगे, ठीक ना। तो दोस्तों ध्यान से पढ़िएगा और अंत तक, ठीक ना। तो चलते हैं पहला प्रश्न में, ठीक ना। तो पहला प्रश्न दिया है, स्त्री दल चक्र पुष्पों में बना है, यानी स्त्री दल चक्र बना है, कौन बना है? तो पहला ऑप्शन है स्टिग्मा, दूसरा है स्टाइल, तीसरा है ओवरी और चौथा है उपरोक्त सभी, ठीक ना। तो याद रखिएगा दोस्तों, स्त्री दल चक्र जो बना है उपरोक्त सभी से, ठीक ना। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक ना, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला प्रश्न में, प्रश्न नंबर दो बोल रहा है पादपों में एम्फीबियन यानी उभयस्थानी किससे संबंधित है? पादपों में एम्फीबियन या उभयस्थानी जो संबंधित है किससे संबंधित है? तो यहाँ भी चार ऑप्शन दिया है, पहला है सवाल, दूसरा है बायोफाइट्स, तीसरा है कवक, चौथा है टेरिडोफाइट्स, ठीक है ना। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ब्रायोफाइट्स, ठीक है ना दोस्तों। यहाँ जो फाइनली आंसर इसका हो जाएगा ब्रायोफाइट्स, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न में, अगला प्रश्न तीसरा है, तीसरा है भ्रूणपोष वाले बीजों को क्या कहा जाता है? भ्रूणपोष वाले बीजों को क्या कहा जाता है? तो इसे याद रखिएगा दोस्तों, एंडोस्पर्मिक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन जलीय जंगली घास है, ठीक है ना। निम्नलिखित में जो कौन है जो जलीय जंगली घास है? तो यहाँ भी चार ऑप्शन दिया है, ट्रापा, हाइड्रिला, जलकुंभी और बी और सी दोनों, ठीक ना। तो यहाँ पर जो फाइनली आंसर हो जाएगा जलीय जंगली घास, जो इसे जलकुंभी को कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर सी जलकुंभी। फिर चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है वायु परागण किस किसमें जो नहीं होता है? वायु परागण किसमें नहीं होता है? तो पहला दिया है घास, दूसरा है मक्का, तीसरा है गेहूँ, चौथा है साल्विया, ठीक ना। तो यहाँ पर फाइनली जो सही आंसर हो जाएगा साल्विया। साल्विया में वायु परागण नहीं होता है, साल्विया में कीट परागण होता है, ठीक ना। तो यहाँ जो फाइनली आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए छठा प्रश्न देखते हैं। छठा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पौधे में परागण स्वपरागण होता है? निम्नलिखित में जो कौन पौधा है उसमें स्वपरागण होता है, ठीक ना। पहला है एकलिंगी में, दूसरा है द्विलिंगी में, तीसरा है ए और बी दोनों में, और चौथा ऑप्शन है इनमें नहीं, किसी में भी नहीं, ठीक ना, इनमें किसी भी में नहीं। तो यहाँ जो फाइनली आंसर हो जाएगा द्विलिंगी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, द्विलिंगी में स्वपरागण होता है, ठीक ना, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न सातवां है, अगुणित भ्रूणपोष, अगुणित भ्रूणपोष निम्नलिखित में किस किसकी विशेषता है? अगुणित भ्रूणपोष है जो निम्नलिखित में किसकी विशेषता है? तो पहला ऑप्शन है आवृत बीजी, दूसरा है अनर्थ बीजी, अनावृत बीजी, तीसरा है फफूंद, ठीक है ना, और चौथा ऑप्शन यह दिया है शैवाल, ठीक है ना। तो यहाँ जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अनर्थ अनावृत बीजी, ठीक है ना। अब ऑप्शन नंबर बी अगुणित भ्रूणपोष वाला बीज है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर बी इसका फाइनली आंसर हो जाएगा, ठीक है ना।
चलिए आठवां प्रश्न देखते हैं। आठवां प्रश्न है, इनमें से कौन कायिक प्रवर्धन नहीं है? इनमें से कौन है जो कायिक प्रवर्धन नहीं है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिया है, जिनमें से पहला ऑप्शन है प्रकंद, दूसरा है चूसक, तीसरा है शाखा, चौथा है चल बीजाणु, ठीक ना, चौथा है चल बीजाणु। तो हाँ जो आठवां का जो सही आंसर हो जाएगा चल बीजाणु हो जाएगा, ठीक ना। ऑप्शन नंबर डी इसका फाइनली आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा। फिर नौवां प्रश्न है, में से कौन सा फल है जो कूटफल है, ठीक ना, कौन सा फल है जो कूटफल है? तो यहाँ पर ये चार ऑप्शन दिया है, पहला है आम है, दूसरा है नींबू है, तीसरा है धान है, चौथा है सेब, ठीक ना। तो यहाँ पर कूटफल जो होगा सेब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी। फिर चलिए दसवां प्रश्न में चलते हैं। तो प्रश्न नंबर दसवां में चलते हैं। तो दसवां प्रश्न है, ठीक ना, तो दसवां प्रश्न है भ्रूणपोष, भ्रूणपोष का क्या कार्य है, ठीक ना, भ्रूणपोष का क्या कार्य है? तो पहला, पहला है भ्रूण बनाना, दूसरा है भ्रूण को पोषण देना, तीसरा है लिंग का निर्धारण करना और चौथा है इनमें से सभी, ठीक ना। तो भ्रूणपोष का जो सही कार्य होगा भ्रूण को पोषण देना, ठीक ना। आप प्रश्न से ही पता चल रहा होगा भ्रूणपोष, भ्रूण का पोषण देना भ्रूणपोष कहलाता है, ठीक ना। तो यहाँ फाइनली आंसर हो जाएगा बी, ऑप्शन नंबर बी, ठीक ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न ग्यारहवां प्रश्न है, ठीक ना। ग्यारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में किसे पौधे को, किस पौधे को प्रजातियों में बीज का असंग, असंग जनन द्वारा होता है? किस पौधे में, निम्नलिखित में से किस पौधे के प्रजातियों में बीज का असंग जनन द्वारा होता है, ठीक है ना। तो यहाँ भी चार ऑप्शन दिया है। पहला ऑप्शन है एस्ट्रेसिया एवं घास, दूसरा है सरसों, ठीक ना, दूसरा क्या है सरसों, और तीसरा है साइट्रस एवं आम, और चौथा इनमें से कोई नहीं, ठीक ना। तो यहाँ पर फाइनली ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए ऑस्ट्रेसिया एवं घास, ठीक ना, ऑप्शन नंबर ए। फिर चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है भ्रूणपोष क्या है? भ्रूणपोष क्या है, यानी कि द्विगुणित है कि अगुणित है कि त्रिगुणित है, ठीक ना, द्विगुणित है कि अगुणित है कि त्रिगुणित है, ठीक ना। तब भ्रूणपोष थ्री एन होता है, क्या होता है थ्री एन। तो थ्री एन किसको कहते हैं, त्रिगुणित को। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। फिर तेरहवां प्रश्न देखिए, बीज चोल, बीज चोल का क्या निर्माण होता है? बीज चोल का निर्माण होता है किससे, ठीक ना, किससे होता है? तो तेरह का ऑप्शन नंबर ए याद रखेगा पेरिकार्प से, ठीक ना, पेरिकार्प से, ऑप्शन नंबर ए इसका फाइनली हो जाएगा सही, ठीक ना। फिर चौदहवां प्रश्न है, भूमि फलनी फल है, भूमि फलनी फल है, कौन सा फल है? तो ऑप्शन नंबर ए है आलू, बी है मूंगफली, सी है प्याज और डी है अदरक, ठीक ना। तो यहाँ पर जो भूमि फलनी फल हो जाएगा मूंगफली, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर चलिए पंद्रहवां प्रश्न देखते हैं। पंद्रहवां प्रश्न है वायु परागण, वायु परागण सामान्यतः पाया जाता है किसमें? लिली में कि घास में कि ऑर्किड्स में कि ल्यूगिमस में, ठीक ना। तो वायु परागण जो पाया जाता है किसमें पाया जाता है? तो घासों में पाया जाता है, ठीक है ना। वायु परागण किसमें पाया जाता है? घास में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसे, निम्नलिखित में से किसमें जल द्वारा परागण होता है? निम्नलिखित में किसमें जल द्वारा परागण होता है, ठीक ना। तो पहला ऑप्शन है जलकुंभी, दूसरा है कमल, तीसरा है हाइड्रा और चौथा बी और सी दोनों, ठीक ना, यानी कि तीसरा और दूसरा और तीसरा दोनों, ठीक ना। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा जल, जलकुंभी में जो होता है वो जल परागण होता है, ठीक ना। कौन सा परागण होता है? जलकुंभी में जल परागण, तो इसका फाइनली आंसर ए हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है भ्रूण भ्रूणकोश की सेंट्रल कोशिका है, भ्रूणकोश की जो सेंट्रल कोशिका है वो क्या है, ठीक है ना। तो पहला प्रारंभिक केंद्रक, दूसरा है द्वितीयक केंद्रक, तीसरा है सहायक कोशिका और चौथा ए और बी दोनों, ठीक ना, यानी कि एक और दो दोनों। तो यहाँ पर फाइनली इसका आंसर याद रखिएगा दोस्तों, द्वितीयक केंद्रक, ठीक ना। ऑप्शन नंबर बीस का याद रखिएगा, द्वितीयक केंद्रक, ठीक ना, द्वितीयक केंद्रक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है निम्न में से कौन एक लिंगी है, यानी कि निम्नलिखित में जो कौन है वो एक लिंगी है, ठीक ना। तो यहाँ पर फाइनली इसका आंसर सी हो जाएगा, पपीता, ठीक ना। पपीता जो है वो एक लिंगी होता है, ठीक ना। क्या होता है? एक लिंगी। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर चलिए अगला प्रश्न, उन्नीसवां प्रश्न देखते हैं। किस फल का बीज चोल खाया जाता है, यानी कौन सा फल है जिसके हम बीज चोल खाते हैं, ठीक ना। तो पहला है जायफल, दूसरा है लीची, तीसरा है शरीफा और चौथा है इनमें सभी, ठीक ना। तो फाइनली इसका आंसर लीची हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जो जिससे हम बीज चोल खाते हैं, ठीक ना। किसका खाते हैं? लीची का बीज चोल खाते हैं। फिर बीसवां प्रश्न है, परागण, परागकण मुख्यतः है स्पोरोजॉइट है कि युग्मक है कि नर युग्मक है कि इनमें से कोई नहीं है, ठीक ना। तो परागकण मुख्यतः नर युग्मक होता है, ठीक ना। परागण क्या होता है? नर युग्मक। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, नर युग्मक। फिर इक्कीसवां प्रश्न है, इक्कीसवां प्रश्न क्या है कि पराग भित्ति होती है, पराग भित्ति होती है, एक स्तरीय होती है कि द्विस्तरीय कि त्रिस्तरीय कि कई स्तरीय, यानी कि अनेकों स्तर होते हैं, ठीक ना। तो याद रखिएगा पराग भित्ति के कितने स्तर होते हैं? दो स्तर। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा, दो स्तर होते हैं, ठीक ना। क्या स्तर? दो स्तर। फिर बाईसवां प्रश्न है, परागकण हो सकते हैं, परागकण हो सकते हैं यानी क्या हो सकते हैं? तो गैमेटोफाइट हो सकते हैं, सजावटी हो सकते हैं, एलर्जी कारक होते हैं या इनमें से सभी। तो याद रखिएगा दोस्तों परागन, परागकण से जो एलर्जी होता है, ठीक ना, तो ये एलर्जी कारक हो सकते हैं, जो ऑप्शन नंबर सी दिख रहा है, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर सी इसका फाइनली आंसर हो जाएगा। फिर तेईसवां प्रश्न देखिए, तेईसवां प्रश्न है वायु परागित पुष्प सामान्यतः होते हैं, वायु परागित पुष्प सामान्यतः क्या होते हैं? आकर्षक होते हैं कि छोटे होते हैं कि रंगहीन होते हैं कि बी और सी दोनों होते हैं, ठीक ना। तो यहाँ पर याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक ना, छोटे भी होते हैं और रंगहीन भी होते हैं, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक ना, ऑप्शन नंबर डी। चलिए लास्ट प्रश्न देखते हैं। लास्ट प्रश्न है एनिमोफिली, ठीक ना, क्या है एनिमोफिली नामक परागकण किसमें, परागण किसके द्वारा होता है? एनिमोफिली द्वारा परागण किसमें होता है? यानी कि चिड़िया से होता है कि चमगादड़ से होता है कि घोंघा से होता है कि हवा से होता है, ठीक ना। तो याद रखिएगा एनिमोफिली द्वारा परागण हवा से होता है, ठीक ना, एयर से होता है एनिमोफिली, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ये पुष्पी पादपों का पार्ट वन था। अगला और आगे का जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न होगा वो पार्ट टू में लेकर आएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।